हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे हैं। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय मात्राएं। तो आइए जानते हैं मात्राओं के बारे में। शब्द को बनाते समय जब स्वरों को व्यंजन से मिलाते हैं तो स्वरों का रूप बदल जाता है। स्वरों के इस बदले हुए रूप को ही मात्रा कहते हैं। जैसे क जमा ए जमा ल जमा आ बराबर केला। केला शब्द में स्वर ए का रूप बदलकर ए हो गया है और स्वर आ का रूप बदलकर आ हो गया है। अतः स्वरों को लिखने के लिए जो निश्चित चिन्ह बनाए गए हैं उन्हें मात्रा कहते हैं। स्वर और उनकी मात्राएं पढ़ते हैं। सभी व्यंजनों में अ लगा होता है, इसलिए अ की कोई मात्रा नहीं होती। अन्य सभी स्वरों की मात्राएं इस प्रकार हैं। तो बच्चों, अ जो स्वर है वह हर व्यंजन के साथ लगा होता है, इसीलिए इसकी कोई मात्रा नहीं होती। सबसे पहले पढ़ते हैं आ स्वर, उसकी मात्रा है आ और शब्द है ताला, भाला, नाला। ई मात्रा है ई, किला, किताब, सितार। ई मात्रा है ई, कील, कीचड़, मकड़ी। आगे है स्वर उ, मात्रा है उ, गुलाब, सुबह, बुलबुल। आगे स्वर है बड़ा उ, मात्रा है ऊ, भालू, चूरन, मूली। री से ऋषि, मात्रा है रे, तृण, वृक्ष, मृग। आगे स्वर है ए, मात्रा है ए, जेल, नेवला, मेला। आय, मात्रा है बड़ा ऐ, जैसे थैला, ततैया, सैनिक। आगे है स्वर ओ, मात्रा है औ, मोर, ढोल, तोप। और आखिरी स्वर है औ, जिसकी मात्रा है औ। ल औ की लौकी, क चौड़ी कचौड़ी, तौलिया तौलिया। अन्य चिन्ह है बच्चों ध्वनि अंग, मात्रा अंग, शब्द है कंघा, कंगन, बंदूक। अगला ध्वनि है अंगह, जैसे शब्द बने दांत, आंख, चांद। अगली ध्वनि है अह, शब्द है छह, अतः, प्रातः। आ मात्रा है आ, बाल, फ्राक, डॉक्टर। तो बच्चों, स्वरों की मात्राएँ व्यंजनों के साथ निम्न प्रकार से लगाई जाती हैं। आ, ई, ओ तथा औ की मात्राएँ व्यंजन के बाद लगती हैं, जैसे जाला, ककड़ी, पोशाक, कौआ। तो ये मात्राएँ व्यंजन के बाद लगी हैं। ई की मात्रा व्यंजन से पहले लगती है, जैसे पहिया, तिनका, शिव। यहाँ पे ई की मात्रा हर व्यंजन के पहले लगी है। आगे है उ, उ तथा री से ऋषि की मात्राएँ व्यंजन के नीचे लगती हैं, जैसे पशु, भालू, नृप। ए तथा ए की मात्राएँ व्यंजन के ऊपर लगती हैं, जैसे खेत, नैया, बैल। उ तथा उ की मात्राएँ र, र यानी व्यंजन के साथ नीचे नहीं बल्कि बीच में लगती हैं, जैसे रुपया, गुरु, अमरूद। तो बच्चों, जो व्यंजन र होता है उसमें उ और उ की मात्रा नीचे या ऊपर न लग के उसके मध्य यानी बीच में लगती है। आइए दोहराएँ। स्वरों को लिखने के लिए जो निश्चित चिन्ह बनाए गए हैं उन्हें मात्रा कहते हैं। व्यंजनों को हम स्वर अ की सहायता से ही बोलते हैं। आ, ई, ओ तथा औ की मात्राएँ व्यंजन के बाद और ई की मात्रा व्यंजन से पहले लगती है। उ, ओ तथा री से ऋषि की मात्राएँ व्यंजन के नीचे और ए की मात्राएँ व्यंजन के ऊपर लगती हैं। उ तथा उ की मात्रा र के साथ नहीं, नहीं नीचे।
एक्शन।
उ तथा उ की मात्रा र के साथ नीचे नहीं बल्कि बीच में। बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।